बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करी हूँ chicken quesadillas की recipe, जो कि बच्चों के लंच बॉक्स के लिए है परफेक्ट। बहुत ही सिंपल सी recipe है जो कि बहुत ही ज़्यादा Tasty बनती है। तो recipe वीडियो अच्छी लगे तो थम्स अप ज़रूर दीजिए प्लीज़। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इस मज़ेदार सी recipe को।
तो सबसे पहले हम पैन में डालेंगे तकरीबन एक से दो चाय के चम्मच तेल। तेल को स्लाइटली गर्म कर लेंगे। अब ये तेल हमारा स्लाइटली गर्म हो गया है तो इसमें हम शामिल करेंगे chicken, जो कि है 150 ग्राम। Chicken बहुत ही छोटे क्यूब्स में है, मोटा कीमा समझ लीजिए। तो इसको हम डाल देते हैं तेल में। अब इस chicken को मीडियम हाई फ्लेम पे हमने कुक करना है तकरीबन दो से तीन मिनट के लिए, जब तक ये chicken पिंक से वाइट नहीं हो जाती। अब देखें ये chicken हमारी कलर में थोड़ी सी चेंज हो गई है, पिंक से वाइट हो गई है। इस स्टेज पे अब हम शामिल करेंगे कुछ ड्राई स्पाइसेस। तो ड्राई स्पाइसेस में मैंने मिक्स इटालियन हर्ब्स लिया है, जो कि है आधा चाय का चम्मच, पेपरिका पाउडर लिया है आधा चाय का चम्मच, कुटी हुई लाल मिर्च एक चौथाई चम्मच, लहसुन पाउडर आधा चाय का चम्मच, कुटी हुई काली मिर्च आधा चाय का चम्मच, नमक लिया हस्ब ज़रूरत। इन तमाम स्पाइसेस को डाल देंगे हम chicken में। तमाम स्पाइसेस डाल के मिक्स कर लेंगे chicken को। Chicken को स्पाइसेस डालने के बाद मैंने तकरीबन तीन से चार मिनट के लिए कुक कर लिया है बगैर ढके। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे कुछ सॉसेस। तो वूस्टरशायर सॉस का इस्तेमाल करी हूँ मैं, जो कि मैं डालूँगी तकरीबन एक चाय का चम्मच। अगर आपके पास ये ना हो तो आप सोया सॉस का इस्तेमाल कर सकते हैं। सफ़ेद सिरका जाएगा इसमें एक चाय का चम्मच। इसके अलावा बारबेक्यू सॉस, और बारबेक्यू सॉस मैं डाल रही हूँ तकरीबन एक चाय का चम्मच ही। और जिनको बारबेक्यू सॉस का फ्लेवर पसंद ना हो तो वो इसको स्किप कर सकते हैं। इसके अलावा केचप डालेंगे हम इसमें एक खाने का चम्मच भर के। अब सभी चीज़ों को अच्छी तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। अब chicken को मिक्स करने के बाद अच्छी तरीके से इसको हम कवर करके पकाएंगे पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पे। तो मैंने इसको कर दिया है कवर, पाँच मिनट के बाद इसको चेक करेंगे। तो तकरीबन पाँच मिनट गुजर चुके हैं और ये chicken हमारी बिल्कुल रेडी हो गई है। चूल्हे की आंच को हम बंद कर देंगे।
Chicken को मैंने चूल्हे के ऊपर से उतार लिया है। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे कुछ सब्जियां। सब्जियों में मैंने एक अदद छोटी डली प्याज की ले ली थी जिसको इस तरह से काटा हुआ है। आधी मैंने शिमला मिर्च काट ली है। इसके अलावा एक छोटा सा मैंने टमाटर ले लिया था जिसके मैंने बीज निकाल के स्क्वायर्स में ही काट के डाला है। तो तमाम सब्जियों को डाल के हम अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और यहाँ पे आपने चूल्हे के ऊपर से उतार के ही इन तमाम चीज़ों को डालना है ताकि सब्जियाँ क्रंची रहें। तो ये हमारी मज़ेदार सी फिलिंग बनके तैयार हो चुकी है जिसे आप किसी भी सैंडविच के अंदर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। नेक्स्ट स्टेप में मैंने यहाँ पे टॉर्टिया ब्रेड ले ली है जिसकी recipe चैनल के ऊपर ऑलरेडी मौजूद है।
इसके अंदर हम डालेंगे ये श्रेड की हुई मोज़रेला चीज़। तो चीज़ आपकी अपनी मर्ज़ी है, प्रोसेस चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, मोज़रेला चेडर चीज़ जो आपके पास अवेलेबल हो उसका आप इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसके अंदर हम डालेंगे ये तैयार की हुई फिलिंग और थोड़ी सी मैं ये फिलिंग डाल रही हूँ चीज़ डालने के बाद, और इसके ऊपर फिर दोबारा हम थोड़ी सी चीज़ की लेयर डाल देंगे और बस हम इसको सिंपली रैप कर लेंगे इस तरह से। तो ओवरलैप करते हुए हमने इस तरह से इसको देखें पैक कर दिया है और इसी तरह से बाकी के हम तमाम भी बना के तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक और बना के तैयार कर लिया है। अब हम इसको सेकेंगे। तो आ जाते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। तो मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है जिसके अंदर मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ तेल। तो बहुत ज़्यादा तेल का इस्तेमाल नहीं करेंगे हम। तो यहाँ पे मैंने बहुत ही थोड़ा सा तेल डाला है जिसको इमली स्प्रेड आउट कर दिया है इस तरह से ब्रश की मदद से। और आप चाहें तो इसमें ग्रिल पैन का इस्तेमाल भी कर सकते हैं जिससे बहुत ही खूबसूरत से इस पर मार्क आ जाएंगे। तो मैंने यहाँ पे देखें एक सैंडविच उस तरह से रखा है, दूसरे को मैंने इस तरह से रख दिया है। अब हम इसको कर देंगे कवर। पाँच मिनट के लिए हम इसको ईच साइड पकाएंगे ताकि स्लाइटली गोल्डन सा कलर आ जाए। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे हम इसको कुक करेंगे पाँच मिनट के लिए। अब तकरीबन पाँच मिनट गुजर चुके हैं, चेक कर लेते हैं इसे। तो यहाँ पे मीडियम टू लो फ्लेम पे मैंने इसको सेकने के लिए रख दिया था ताकि चीज़ भी मेल्ट हो सके। हल्का हल्का सा प्रेस करेंगे हम इस तरह से और यहाँ पे हम इसको पलट लेंगे अब। तो ये देखें खूबसूरत सा गोल्डन सा कलर आ चुका है। तो यहाँ पे अलट पलट करते जाएंगे और इसको सेकते जाएंगे। अब ये जो दूसरा वाला पार्ट है ऊपर वाला, इसके ऊपर मैं थोड़ा सा और ऑयल लगा रही हूँ। थोड़ा सा ये ड्राई हो चुका है तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा और ऑयल लगा दिया है ब्रश की मदद से। अब हम इसको ब्रश करने के बाद फिर दोबारा से कवर करके पकाएंगे तकरीबन पाँच मिनट के लिए। तो यहाँ पे इसको मैंने कर दिया है कवर, पाँच मिनट के बाद इसको चेक करेंगे। अब तकरीबन मज़ीद पाँच मिनट गुजर चुके हैं तो चेक कर लेते हैं इसे। तो बड़ी ही प्यारी सी इसमें से खुशबू आ रही है और ये देखें ज़बरदस्त से हमारे सिक चुके हैं quesadillas. तो इसको हम निकाल लेते हैं और इसको हम कर लेंगे कट। तो बहुत ही मज़ेदार सी recipe है, बच्चों के बहुत ही ज़्यादा फेवरेट रहते हैं ये। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी और इसका फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। इसमें जो मैंने फीलिंग बना के डाली है ये बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनती है। तो आप लोगों ने मेरी इस recipe को भी कहाँ कहाँ से वॉच किया है अपनी प्रेफरेंस कमेंट सेक्शन में ज़रूर दीजिए। और recipe वीडियो अच्छी लगी तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक के दो टुकड़े कर लिए हैं और यहाँ पे देखिए मज़ीद मैंने छोटे और पीसेस कर लिए हैं। तो ये लीजिए मज़ेदार सी हमारी आज की recipe बन के तैयार है। आ जाते हैं पहली recipe को बनाने की तरफ। तो यहाँ पे एक बोल ले लेंगे जिसमें हम डालेंगे दो अदद मीडियम साइज़ के अंडे। तो यहाँ पे हम ऑमलेट बना लेंगे। तो ये दो अदद मैंने अंडे डाल दिए हैं। अब इसमें हम डालेंगे हरी प्याज का हरा वाला पार्ट जो कि मैंने डाला है तकरीबन टू टीस्पून, जिसको बिल्कुल बारीक काट लिया था। नमक जाएगा इसमें हस्बे ज़रूरत। मैं बहुत ही कम क्वांटिटी में नमक डाल रही हूँ और जायके के मुताबिक इसमें हम फ्रेश काली मिर्च कूट के डाल देंगे जिसमें इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाएगा। तो ये मैंने थोड़ी सी काली मिर्च और नमक शामिल कर दिया है। अच्छे तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे, बीट कर लेंगे हम। तो ये हमारा सिंपल सा ऑमलेट था जिसको बना के मैंने तैयार कर लिया है। इसको साइड में कर देते हैं।
अब यहाँ पे हम एक पैन ले लेंगे जिसमें हम डालेंगे ऑयल, जो कि जाएगा टू टेबल स्पून के आसपास, और साथ ही हम इसमें डाल देंगे बटर, जो कि मैंने वन टीस्पून डाला है। अनसॉल्टेड बटर का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ इस recipe के लिए। बटर को मेल्ट कर लेंगे। तेल और बटर को मैंने देखे स्लाइटली गर्म कर लिया है, तो इसमें हम डाल देंगे ऑमलेट को। फ्लेम को हम मीडियम टू लो रखेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पे हम अंडे को पकने के लिए रख देंगे। तो देखें स्लाइटली इसकी लेयर जो है बॉटम साइड में हार्ड हो गई है, तो इस पर हम रख देंगे टॉर्टिया ब्रेड। तो टॉर्टिया ब्रेड की recipe मैंने चैनल के ऊपर ऑलरेडी दी हुई है। अगर आप चाहते हैं घर में तैयार करना तो recipe को देख के आप बना सकते हैं, सर्च कर सकते हैं चैनल के ऊपर, आपको recipe मिल जाएगी। अब टॉर्टिया ब्रेड ऑमलेट के ऊपर अच्छे से चिपक चुकी है। अब हम यहाँ पे एक प्लेट ले लेंगे, इसको इस तरह से रखेंगे और फ्लिप कर देंगे और इसको प्लेट में निकाल के साइड में कर देंगे। अब यहाँ पे सेम पैन के अंदर हम सॉसेज डालेंगे। आपको कोई बटर नहीं डालना, कोई भी तेल नहीं डालना, बस हल्का सा हमने इसको सौटे करना है, स्लाइटली हम रोस्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखें सॉसेज को मैंने रोस्ट कर लिया है। ये दो अदर सॉसेज मैंने ले लिए थे, चिकन सॉसेज, जिसको मैंने कट करने के बाद हल्का सा रोस्ट कर लिया है और देखिए मैंने इस टॉर्टिया ब्रेड के ऊपर ही इसको रख दिया है। फ्लेम को आपने मीडियम टू लो ही रखना है और हल्का हल्का सा रोटेट करना है टॉर्टिया ब्रेड को ऑमलेट के साथ। अब हम सॉसेज के ऊपर थोड़ी सी चीज़ रखेंगे। तो मेरे पास यहाँ पे लो फैट चीज़ के स्लाइसेस हैं जिसका मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। आप मोज़रेला चीज़ डाल सकते हैं, चेडर चीज़ डाल सकते हैं, ये आपकी अपनी मर्ज़ी है। अब टॉर्टिया ब्रेड को देखें इस तरह से ओवरलैप करते हुए मैंने बिल्कुल पैक कर दिया है, सैंडविच बन गया है। अब हमने टॉर्टिया ब्रेड को सेकना है। तो मीडियम टू लो फ्लेम पे स्लाइटली क्रिस्पी होने तक, गोल्डन होने तक हम इसको सेक लेंगे। तो देखें ज़बरदस्त से कलर में हमारी ये टॉर्टिया ब्रेड सिक चुकी है। बस इसको हम निकाल लेते हैं। ये ब्रेकफास्ट हमारा पहला नंबर का हो चुका है रेडी। तो इसको निकाल के हम कट कर लेंगे। तो बहुत ही मज़ेदार ये लगता है और बच्चों का ये बहुत ही ज़्यादा फेवरेट रहता है। आजकल बच्चों की छुट्टियां हैं तो आप लोग इसको घर में ज़रूर बना के दीजिए, ज़रूर आप लोगों के बच्चों को पसंद आएगी। तो देखें ज़बरदस्त सा हमारा ये ब्रेकफास्ट बन के तैयार हो चुका है। तो आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बड़े ही मज़ेदार और हैवी सा और बाहर से बहुत ही क्रिस्पी सा बनता है। इसको कर देते हैं साइड में, आ जाते हैं नेक्स्ट recipe को बनाने की तरफ, जो कि बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस बनेगी। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले तो हम दो अदद अंडे ले लेंगे। तो यहाँ पे ऑमलेट प्रिपेयर करेंगे हम, जिसके लिए मीडियम साइज़ के दो अदद अंडे का इस्तेमाल मैं कर रही हूँ और ये बहुत ही सिंपल सा ऑमलेट बनेगा। तो ये दो अदद मैंने अंडे डाल दिए हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा नमक डालेंगे। तो तकरीबन दो से तीन पिंच के मुताबिक हमने नमक इसमें शामिल करना है। नमक को डाल के हम बहुत अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे। तो आप लोग मेरी इस recipe को कहाँ कहाँ से देख रहे हैं कमेंट सेक्शन में अपनी प्रेफरेंस मुझे ज़रूर दीजिएगा। तो ये ऑमलेट हमारा रेडी हो चुका है। अब दूसरी तरफ एक पैन ले लेंगे जिसमें हम डालेंगे ऑयल तकरीबन टू टेबल स्पून के आसपास। तो ये टू टेबल स्पून तेल डाल दिया है, इसको स्लाइटली गर्म करेंगे और इसमें हम शामिल कर देंगे वन फोर्थ कप रफली कटी हुई ऑमलेट कट जैसी प्याज और इसको हमने सौटे करना है चंद सेकंड्स के लिए मीडियम फ्लेम पे। अब प्याज हमारी सौटे हो चुकी है तो इसमें कलरफुल शिमला मिर्ची शामिल कर दूंगी मैं तकरीबन वन टेबल स्पून के आसपास, जिसको बिल्कुल रफली बारीक काट लिया था।
और इसमें टू टेबल स्पून के करीब हम कटे हुए टमाटर शामिल करेंगे, जिसके मैंने बीज निकाल लिए थे। इसको डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, सौटे करेंगे चंद सेकंड्स के लिए मीडियम फ्लेम पे। तो यहाँ पे देखें सभी सब्जियों को अच्छे से सौटे कर लिया है तो थोड़ा सा नमक शामिल करी हूँ मैं। तो जायके के मुताबिक नमक शामिल करी हूँ और थोड़ी सी इसमें फ्रेश काली मिर्च मैं कूट के शामिल करी हूँ। अब नमक और काली मिर्च डाल के अच्छी तरीके से हम सौटे कर लेंगे और इसमें हम शामिल करेंगे सॉसेज। तो चिकन सॉसेज जाएंगे इसमें दो अदद, जिसको मैंने रफली काटा हुआ है और इसमें थोड़ी सी हरी प्याज का हरा वाला पार्ट जो होता है वो मैं शामिल कर रही हूँ। अब यहाँ पे सभी चीज़ों को हल्का सा फैला दिया है मैंने और इसमें हम शामिल कर देंगे ऑमलेट। तो ऑमलेट को देखें इस तरह से मैंने पोर किया है कि पूरा ये कवर हो सके। अब मैंने यहाँ पे पैन के हिसाब से ही टॉर्टिया ब्रेड भी ली है। अब मैं यहाँ पे इसके ऊपर डाल रही हूँ थोड़ी सी चेडर चीज़। तो थोड़ी सी मेरे पास मोज़रेला और चेडर चीज़ मिक्स थी जो कि मैंने श्रेड की हुई थी, ये मैंने डाल दी है। अब इसके ऊपर हम पैन के हिसाब से ही टॉर्टिया ब्रेड रख देंगे और इसको हम हल्का हल्का सा रोटेट करते जाएंगे ताकि ये हमारी टॉर्टिया ब्रेड ऑमलेट के ऊपर चिपक सके। जब ये चिपक जाएगी तो एक प्लेट ले लेंगे और इस तरह से इसको फ्लिप कर देंगे और यहाँ पे फ्लिप कर लेने के बाद इसको फिर दोबारा से पैन में डाल देंगे। फिर से हम डालेंगे इसके ऊपर चेडर और मोज़रेला चीज़। तो चीज़ आप ब्रेकफास्ट के लिए कोई सी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसको हम कवर कर देंगे एक और टॉर्टिया ब्रेड के साथ और हल्का हल्का सा प्रेस करते हुए इसको दबाते जाएंगे ताकि ये ऑमलेट और चीज़ के साथ चिपक सके। तो एक तरफ से मैंने टॉर्टिया ब्रेड को सेक लिया है, तो इसके ऊपर मैंने रख दी है एक प्लेट और प्लेट पे रखने के बाद इसको फ्लिप करेंगे। अब दूसरे साइड से भी हम टॉर्टिया ब्रेड को पका लेंगे। अब टॉर्टिया ब्रेड को स्लाइटली गोल्डन होने तक हमने सेकना है, तो इसके ऊपर मैं थोड़ा सा बटर लगा रही हूँ। बस बटर लगा के हल्का सा सेक लेंगे और बस इसको हम निकाल लेंगे। तो इस recipe का मैं क्या नाम दूँ कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और ये देखें ज़बरदस्त सा रेडी हो चुका है हमारा ब्रेकफास्ट। तो बस इसको हम कट कर लेंगे। तो ज़रूर ट्राई कीजिए इस recipe को और इसका फीडबैक लाजमी दीजिए। Recipe वीडियो अच्छी लगी तो इसको थम्स अप देना मत भूलिएगा। मज़ीद recipes मेरी जानने के लिए चैनल को ज़रूर से कर लीजिए सब्सक्राइब। तो लीजिए मज़ेदार सा ब्रेकफास्ट बन के तैयार है। ट्राई कीजिए, बनाइए और इसको एंजॉय कीजिए। फिर मुलाकात होगी एक और नई recipe वीडियो के साथ। जब तक के लिए टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।